विशेषण यानी adjective से नाउन संज्ञा बनाना कि हम किस प्रकार adjective से नाउन में परिवर्तित करेंगे। इसके रूल हैं कि हम शब्द के अंत में I T Y लगाकर हम adjective से नाउन में चेंज करेंगे। जैसे कि ब्रूटल, ये जो शब्द है ब्रूटल, इसमें I T Y लगाने में ब्रूटलिटी हो गया तो ये नाउन हो गया। Adjective सिविल और सिविलिटी एक नाउन हो गया। इक्वल ये adjective है विशेषण और इक्वलिटी ये नाउन। इन्फेरियर, इन्फेरियर में I T Y लगाने पर इन्फेरियरिटी हो गया, ये हो गया। लाइब्रेरियल तो लाइब्रेलिटी, इस तरह से मोरल, मोरलिटी। इस तरह कोई भी शब्द हमें जब दिया हुआ होगा तो हम उसको I T Y द्वारा नाउन में बदलेंगे। इसी प्रकार हमारे पास अन्य शब्द हैं जिन्हें हम जो है adjective से नाउन में चेंज करेंगे। जैसे popular, popularity, rapid, rapidity, real, reality, rigid, rigidity, stupid, stupidity, superior, superiority, timid, timidity, uniform, uniformity, valid, validity, vulgar, vulgarity. इस तरह से हम और शब्दों को भी चेंज कर सकते हैं। रूल दो फॉलो करने पर हम अगर शब्द के अंत में ई है तो उसको हटाकर I T Y लगा देते हैं। रूल वही फॉलो है जैसे कि पहला रूल्स है उसी के अकॉर्डिंग हम करेंगे। जैसे कि एक्टिव, इसमें लास्ट में ई है तो ई हटाकर आई लगा देंगे तो एक्टिविटी। जैसे फॉर्टिल तो fertility, immense immensity, pure purity और scarce scarcity, severe severity severity. इस तरह से हम adjective यानी विशेषण से नाउन में चेंज करते हैं। रूल थ्री, शब्द के अंत में टी वाई लगाकर विशेषण से नाउन बनाते हैं। जैसे किस प्रकार हम देखो बनाते हैं, जैसे कि सर्टेन, सर्टेनिटी, क्रूअल, क्रूअल्टी यानी कि अत्याचार, लॉयल, लॉयल्टी, रॉयल, रॉयल्टी। इस प्रकार हम adjective से नाउन में चेंज किया। अब रूल फोर को फॉलो करते हैं कि शब्दों में परिवर्तन करके I T Y या टी वाई लगाकर हम विशेषण से नाउन बनाते हैं। इसमें शब्द में भी कुछ परिवर्तन होता है। किस प्रकार होते हैं हम देखते हैं कि एविल, तो इसका एबिलिटी हो गया, जैसे कि आई ई का आई बन गया, कैपेबल, कैपेबिलिटी हो गया, कोरियस, कोरियसिटी, इस तरह से कोरियसिटी चेंज हो गया। एनॉर्मस, एनॉर्मिटी, फॉर्सियस, फोर्सिटी। तो इसमें शब्दों में बहुत परिवर्तन भी हुआ है और हमने I T Y या टी वाई लगाकर इसको नाउन में चेंज किया है। जैसे कि गे, तो गेटी, वाई है तो वाई का आई हो गया। Generous, generosity, humble, humility, necessary, necessary, necessity, notorious, notoriety. इस तरह से हम ये शब्दों को एडजेक्टिव से नाउन में कन्वर्ट करते हैं। रूल फाइव को फॉलो करें तो शब्द के अंत में हम ए एन सी और ई एन सी लगाकर जो एडजेक्टिव से नाउन में चेंज करते हैं, किस प्रकार करते हैं देखिए कुछ शब्द यहाँ पर दिए हुए हैं, उनको हम लगाते हैं। जैसे अब्सेंट, तो इसमें ई एन सी लगाने पर अब्सेंस हो गया, ये नाउन में चेंज हो गया। अबेंडेंट, अबेंडेंस, डिलीजेंट मेहनती, डिलीज डिलीजेंट का अर्थ मेहनती, तो हो गया डिलीजेंस, इमिनेंट, इमिनेंस। इसी प्रकार और भी शब्द दिए हुए हैं जिस प्रकार हम एडजेक्टिव से नाउन बना सकते हैं, जैसे कि एक्सीलेंट, तो एक्सीलेंस हो जाएगा ई एन सी लगाने पर और वो नाउन में बन जाएगा। इनोसेंट, इनोसेंस, मैग्निफिसेंट, तो उसमें ई एन सी लगाने पर मैग्निफिसेंस हो जाएगा। इसी प्रकार ओबिडेंट, तो ओबिडेंस में चेंज हो गया ई एन सी लगाने पर। E N C I N C लगाने पर हम नाउन में चेंज करते हैं। अगर रूल सिक्स को फॉलो करें तो शब्द के अंत में परिवर्तन करेंगे करेंगे या बिना करे भी हम टी एच लगाकर एडजेक्टिव से नाउन में चेंज करते हैं। ज़रूरत पड़ेगी तो उसमें परिवर्तन करेंगे, नहीं तो टी एच शब्द के अंत में लगा देंगे और एडजेक्टिव से नाउन में चेंज करेंगे। जैसे वर्ड, वर्ड का वृत्त हो गया, इसमें चेंजिंग हुई है वर्ड में, जैसे डियर, डियर का डेप्थ, डीप, डीप का डेप्थ, इस तरह से मेरी, मेरी का मिर्थ, इस तरह से चेंज हो रहा है। लॉन्ग, लॉन्ग का लेंथ, शब्दों में परिवर्तन और लास्ट में टी एच लगाया गया है एडजेक्टिव से नाउन में कन्वर्ट करने के लिए। स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग का स्ट्रेंथ, ट्रू, ट्रू का ट्रुथ, वाइड जैसे कि तो विड्थ हो जाएगा, यंग, यंग का यूथ, इस तरह से हम इनको एडजेक्टिव से नाउन में चेंज करेंगे। अब रूल सिक्स सेवन को फॉलो करते हैं कि शब्द के अंत में परिवर्तन करके ए सी वाई या सी वाई लगाकर हम एडजेक्टिव से नाउन में चेंज करते हैं। अब हम किस प्रकार चेंज करते हैं, आइए आगे को हम देखते हैं। जैसे कि ये दिया हुआ एक्यूरेट, तो एक्यूरेट में ए सी वाई लगाने पे एक्यूरेसी हो गया है, ये नाउन में चेंज हो गया। एडिक्वेट, एडिक्वेसी, कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंसी, इस प्रकार फ्लुएंट, फ्लुएंट पे ए एन सी लगाने पर फ्लुएंसी, सी वाई लगाने पर फ्लुएंसी हो गया। इसी प्रकार हम एडजेक्टिव से नाउन में चेंज करेंगे। इसी प्रकार हम अन्य शब्दों को में भी परिवर्तन करके हम विशेषण से नाउन में चेंज करते हैं, जैसे frequent, private, sacred, supreme, urgent, vacant, इन शब्दों को हम जो है उनमें चेंज करने की कोशिश करेंगे। इसको तुम अपने द्वारा कर, करो। ये देखिए मैक्सिमम शब्द हैं कि शब्द के अंत में हम एन ई एस लगाकर नाउन से चेंज करते हैं। यदि शब्द के अंत में बाई है तो वो आई हो जाता है। जैसे देखिए बिजी, यहाँ पर बाई है तो वाई की जगह आई हो जाएगा। बिजनेस, कॉम, इसमें बाई नहीं है तो इसी के साथ एन ई एस लग गया। Calmness, cheap, cheapness, cold, coldness. बहुत ही आसान ये रूल्स है। एगर, एगरनेस। तो इस प्रकार आप बहुत से जो है वर्ड्स को एडजेक्टिव से आप जो है नाउन में चेंज कर सकते हैं। जैसे कि ये दिया हुआ fat, frank, fresh, glad, good, great, happy, holy, large, mean, open, quick, round, sad, slow, sweet, truthful, LG, weak, very, white और भी कई सारे शब्द हैं जिनके लास्ट में हम एन ई एस लगाकर इनको हम एडजेक्टिव से नाउन में चेंज कर सकते हैं और जिनके शब्द के लास्ट में बाई है वह आई में चेंज हो जाता है। अब नेक्स्ट रूल हम फॉलो करेंगे, रूल नाइन को फॉलो करेंगे। शब्द के अंत में आर वाई या बाई लगाकर हम एडजेक्टिव से नाउन में चेंज करते हैं। किस प्रकार चेंज करते हैं आइए देखिए। इनमें बहुत से शब्द हैं जैसे कि ब्रेव, तो इनमें आर वाई लगाने पर ब्रेवेरी यानी कि वीरता हो जाएगा। होनिस्ट, होनिस्टी, यहाँ पर सिर्फ होनिस्टी में ओनली बाई लगा हुआ है। रिवेल, रिवेरी, स्लेव, स्लेवेरी, इस तरह से बहुत से शब्दों में हम खाली वाई लगाएंगे। ये रूल टेंथ को फॉलो करेंगे। शब्द के अंत में हम डी ओ एम लगाकर एडजेक्टिव से नाउन बनाते हैं। इस तरह के बहुत ही कम शब्द मिलते हैं। तो आइए देखते हैं कौन से वो शब्द हैं। जैसे फ्री, तो डी ओ एम लगाने पर फ्रीडम हो गया, ये नाउन में चेंज हो गया। जैसे कि वाई, इसमें डी ओ एम लगाने पर विजडम हो गया। तो इस तरह से हमने इसमें चेंज कर दिया, यानी कि किस प्रकार से हम एडजेक्टिव से चेंज करते हैं। तो अन्य प्रकार से जो सफिक्सेस होते हैं, यानी कि जो शब्द के लास्ट में प्रत्यय हिंदी में बोलते हैं, वो लगाने पर हम एडजेक्टिव से नाउन भी बनाते हैं। अगर आवश्यक परिवर्तन तो वो भी हम करते हैं। तो आइए देखते हैं किस प्रकार से करते हैं। जैसे कंपलसरी, तो उसमें जो है कंप्लूजन हो जाएगा, एस आई ओ एन लग जाएगा। False, falsehood, H double O D, hood ये एक जो है सफिक्स है। ग्रैंड, तो ग्रैंड का ग्रैंड्यूर हो गया। हाई, हाई का जैसे कि हाइट, इस प्रकार से हम एडजेक्टिव से नाउन में चेंज करते हैं। और भी शब्द हैं जिन्हें हम इस प्रकार से चेंज करते हैं। देखिए जैसे hot, just, just, most, perfect, proud, short, solitary, splendid, इन शब्दों के अंत में हम जो है सफिक्सेस लगाएंगे और इन।